सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Hope you all are well. और आपका स्वागत है मेरे नए चैनल Ready Study Boards में। और आज हम करने वाले introduction first chapter, tenth class का फर्स्ट चैप्टर Real Numbers का इंट्रोडक्शन करने वाले हैं। यानी कि जो एक्सरसाइज से अलग क्वेश्चन होते हैं, जो एम सी क्यूज़ में पूछे जाते हैं और uh, जो हमें चैप्टर शुरू करने से पहले जो पढ़ लेनी चाहिए, जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, वो आज हम करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो फर्स्ट टॉपिक जिसमें हम करेंगे बात डिफरेंट टाइप ऑफ नंबर की, जैसे कि natural number, whole number, integers, rational number, irrational number and real numbers. तो ये कुछ पाँच छः नंबर हैं। I think कि आपको एट नाइन्थ में ये सब नंबर पढ़ लिए हैं, तो आपको सिर्फ रिवीजन कराने की ज़रूरत है। मुझे इन नंबर के बारे में ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। तो फर्स्ट हम बात करने वाले हैं नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर क्या होता है? जितने भी नंबर, जितने भी basic number one two three four and infinity, जितने भी नंबर्स जिनमें ज़ीरो और नेगेटिव नहीं इंक्लूड होता, यानी कि वन टू थ्री, सिंपल बस one two three four five six and infinity, यानी ये कभी भी ख़त्म नहीं होंगे नंबर। ये तो आपको पता है, कोई भी अगर नंबर की सीरीज़ लिखते हैं और ऐसे लगा देते हैं तो यानी इसका मतलब इन्फिनिटी होता है। One two three four five six seven eight ख़त्म ही नहीं होने नंबर। सेकंड में हम बात करने वाले हैं होल नंबर की। अब होल नंबर क्या होता है? जितने भी नेचुरल नंबर है सबको बस उसमें एक चीज़, एक डिफरेंस हो जाता है होल नंबर और नेचुरल नंबर में। होल नंबर में ज़ीरो और ऐड हो जाता है, तो सारे नंबर कंप्लीट हो जाते हैं ज़ीरो के ऐड होने की वजह से। तो अगर हम ज़ीरो ऐड कर देते हैं नेचुरल नंबर्स में तो ये होल नंबर बन जाते हैं, यानी zero one two three four five and infinity. तो अगर हम ज़ीरो नेचुरल नंबर में ज़ीरो ऐड कर देंगे तो ये सारे होल नंबर बन जाएंगे और natural number one two three four five six. Okay, तो अब हम बात करने वाले हैं third, which is integers. Integers तो अब हम बात करने वाले हैं इंटीजर्स की। तो अपनी नंबर लाइन तो देखी होगी, ये तो आप सिक्स्थ क्लास से पढ़ रहे हैं, जिसके बीच में क्या होता है? ज़ीरो। अब ज़ीरो के राइट साइड क्या होता है? राइट साइड में होता है आपके पॉजिटिव एंड लेफ्ट साइड में होता है नेगेटिव। जैसे जैसे आप ज़ीरो के राइट साइड में बढ़ते जाएंगे, नंबर ज़्यादा बढ़ते जाएंगे, इसके पास में one two three four five six seven eight and infinity, तो इधर नेचुरल नंबर होगी, ज़ीरो ऐड कर देंगे तो होल नंबर। पर अगर हम इसमें जितने भी माइनस के नंबर है, minus two, minus three, one, minus two, minus three, minus four and ऐसे करते करते ये भी इन्फिनिटी तक ले जाएंगे, तो ये पूरी नंबर लाइन के नंबर्स क्या बनेंगे? तो ये बन जाएंगे इंटीजर्स। जितने भी नंबर लाइन के नंबर होते हैं वो सारे इंटीजर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे minus one, minus two, minus three, minus one sorry zero one two three infinity. इधर भी इन्फिनाइट, इधर भी इन्फिनाइट, कहीं पे भी कितना ही चौड़ा करो। तो हमने ये बात कर ली natural number, whole number, integer. यहाँ पे आपके I think आपका you don't have any question in this three. तो अब हम बात करने वाले हैं रैशनल नंबर की। रैशनल नंबर, अब रैशनल नंबर से आपको सबसे पहले दिमाग में क्या आता है? रैशनल नंबर से ratio. What is ratio? Ratio जिनको हम इसकी फॉर्म में लिख सकते हैं, जैसे two by three, it is a ratio. तो ऐसे हम फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हैं। आ, ये फ्रैक्शन की फॉर्म में है, वन बाई टू फ्रैक्शन की फॉर्म में है, थर्टीन बाई एटीन फ्रैक्शन की फॉर्म में है। ऐसे कोई भी नंबर अगर फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखा जाए तो वो हो जाता है रैशनल नंबर। तो हम इसको, इसकी डेफिनेशन कैसे लिखेंगे अगर आएगा तो, what is natural rational number? Rational number definition इसकी ये है कि any number, any number which can be written in form of P by Q. अब आप कहेंगे कि पी बाई क्यू ही लिखा होता है, NCERT में पी बाई क्यू लिखा है। पी बाई क्यू ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है हम पी बाई क्यू ही लिखे, ऐसे भी लिख सकते हैं A by B, D by C, कुछ भी लिख सकते हैं, हम बस वेरिएबल लेना है इसको समझाने के लिए। तो हम ले लेते हैं जैसे for example P by Q he, P by Q ही लेंगे क्योंकि आपको NCERT में डेफिनेशन लिखने में आसानी हो जाए, आपको अच्छे से याद हो जाएगी। Any number which can be written in form p by q and where q is not equal to zero. अगर q को हम ज़ीरो लिखेंगे यानी डिनोमिनेटर, ऊपर वाला होता है नोमिनेटर, नीचे वाला होता है डिनोमिनेटर, तो डिनोमिनेटर को अगर हमने ज़ीरो लिख दिया तो ये मैथमेटिक के हिसाब से ही एरर है, मतलब ये सही नहीं लिखा आपने। अगर आप कैलकुलेटर में भी किसी भी चीज़ को ज़ीरो से डिवाइड करोगे तो एरर लिखा आ जाएगा, आप ट्राई करके देख लेना। तो where q is not equal to zero and p and q are integers. तो रैशनल नंबर आपको पता लग गया है, p by Q की फॉर्म में लिख सकते हैं, where q is not equal to zero and p and q are integers. So अब हम बात करेंगे इरेशनल नंबर की। इरेशनल नंबर क्या होते हैं? जो रैशनल नंबर नहीं है वो इरेशनल नंबर है। अब इरेशनल नंबर तो रैशनल का उल्टा ही है, तो आपको नाम से ही पता हो गया, लग गया कि जैसे फॉर एग्जांपल रूट टू है, is root two rational number? No, root two rational number नहीं है। अब रूट थ्री है, क्या ये रैशनल नंबर है? नो। अब रूट फोर ले लेंगे हम, क्या ये रैशनल नंबर है? यस, ये रैशनल नंबर है। हाउ? तो रूट फोर को हम कैसे लिख सकते हैं? टू की टू की फॉर्म में लिख सकते हैं, क्योंकि ये टू का स्क्वायर फोर होता है। ऐसे जैसे root sixteen is equal to four, root thirty six is equal to six, ऐसे हम Root sixteen, root thirty six, root four, ये इरेशनल नंबर नहीं है, ये रैशनल नंबर है। इरेशनल नंबर क्या होते हैं? Root two, root three, root four, root sorry root four नहीं, root two, root three, root five, root six, root seven, root eight, ऐसे जितने भी uh, जिनका परफेक्ट रूट ना निकलता हो वो सारे इरेशनल नंबर होते हैं। इरेशनल नंबर आपको पता लग गया इरेशनल नंबर क्या होते हैं। एक बार इसकी डेफिनेशन और देख लेना, which can not be written in form of p by q, where q is not equal to zero and p and q, uh, p and q are integer, ये भी आप लिख सकते हैं। वे ये मेन चीज़ ये है कि वो p by q की फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो अपने रैशनल नंबर की बात कर ली, रैशनल नंबर की बात कर ली, इनके एग्जाम्पल की बात कर ली। रैशनल नंबर का एग्जाम्पल कुछ भी हो सकता है, वन बाई टू जो ऑब्वियसली फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखे हों, uh, और इरेशनल नंबर रूट में, तो अब इनको पता कैसे करें कि कौन सा नंबर रैशनल और कौन सा नहीं है। तो फ्रेंड्स अब हम बात करने वाले हैं how to understand what is rational number and what is irrational number. यानी हम इसके बारे में थोड़ा सा और पता करेंगे कि अगर आपको यू दे दिया जाए zero point zero zero one, for example हम ले रहे हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो, सॉरी कोमा नहीं है पॉइंट है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन अगर हम आपको क्वेश्चन में आपको दे देते हैं तो क्या आप पता लगा सकते हैं रैशनल है कि इरेशनल है? ऑब्वियसली रैशनल है, आपको पता है, I assume आपको पता है। उसकी दो खूबी ये होती है कि उसका जो डेसिमल एक्सपेंशन है, डेसिमल एक्सपेंशन यानी हम पॉइंट में जो लिखते हैं उसका डेसिमल एक्सपेंशन या तो टर्मिनेट हो जाता है, टर्मिनेट होने का मतलब ख़त्म हो जाता है, जैसे इसका हुआ है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, अब यहाँ पे ख़त्म हो गया, इसके आगे कोई नंबर नहीं है, तो ये रैशनल नंबर है। पहली चीज़ क्या हो जाती है, ये टर्मिनेटिंग होगा, या तो ये टर्मिनेटिंग होगा या फिर ये रिपीटिंग होगा। अब रिपीटिंग क्या होता है, जैसे एग्जाम्पल, सबसे कॉमन एग्जाम्पल देखते हैं, अगर हम टेन को थ्री से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, three point three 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 three, जैसे यहाँ पे नाइन आ गया, फिर वन, फिर अगर यहाँ पे पॉइंट लगाते हैं ज़ीरो तो यहाँ पे नाइन एंड then फिर से वन, टेन, नाइन, ज़ीरो, तो सॉरी वन, वन, तो ऐसे ऐसे करते करते चलता रहता है, चलता रहता है, ख़त्म ही नहीं होता, पर थ्री रिपीट हो रहा है। तो रिपीट हमने होने को हम कैसे दिखाएंगे, थ्री के ऊपर ये ऐसे साइन लगाते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि ये रिपीट हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल हम ये लिखते हैं one point two seven eight three, इसके ऊपर ये लगा देते हैं, तो इसका मतलब ये डेसिमल एक्सपेंशन you है, one point two seven eight three and फिर से two seven eight three, two seven eight three, two seven eight three, यानी two seven eight three repeat हो रहा है। तो ये भी क्या है, ये रैशनल नंबर है, रिपीटिंग, यानी रैशनल नंबर रिपीट भी होते हैं एंड या तो रिपीट होते हैं या फिर टर्मिनेट होते हैं। तो आपको दो चीज़ें पता लगी। अब जो डेसिमल एक्सपेंशन रिपीट भी ना हो, टर्मिनेटिंग ना हो, जैसे थ्री पॉइंट कुछ भी आता रहे, कुछ भी आता रहे, one one six eight two three seven eight nine zero three one seven, मतलब कुछ भी आता रहे, ऐसे ख़त्म ही ना हो, पर ये ख़त्म भी नहीं हो और रिपीट भी ना हो। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ कुछ भी रिपीट नहीं हो रहा है, तो ये इरेशनल नंबर होगा। ना टर्मिनेटिंग, ख़त्म नहीं हो रहा है, और ना रिपीटिंग, रिपीट भी नहीं हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, इरेशनल नंबर हो जाएगा। जो जो जिनकी परफेक्ट वैल्यू नहीं आती रूट, वो सारे होते हैं रैशनल इरेशनल नंबर, और जिनकी आ जाती है वो हो जाती है रैशनल नंबर। अब आपको इसके बारे में भी I think कोई डाउट नहीं रहा होगा, इसके भी, इसके भी, इसके भी। तो इन पाँचों इन पाँचों के बारे में आपने I think कर ही लिया होगा अच्छे से। अब हम छठे की बात करेंगे। छठा है Real Number. इसकी भी I think आपने पढ़ लिया होगा, नाइन्थ में है ये Real Number, नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा Real Number. Real Number में क्या क्या इंक्लूड होता है? इरेशनल नंबर भी इंक्लूड होता है, रैशनल नंबर भी इंक्लूड होता है, इंटीजर भी इंक्लूड होता है, होल नंबर भी इंक्लूड होता है, नेचुरल नंबर इंक्लूड होता है। इंटीजर ऐड हो गया तो whole number and natural number तो ऑटोमेटिकली ऐड हो ही जाते हैं। तो Real Number उन नंबर्स को कहते हैं जिनके बारे में अभी हम जानते हैं, इरेशनल भी, रेशनल भी, इंटीजर भी, होल नंबर भी, नेचुरल नंबर भी। अगर आपसे कोई भी पूछे कि जैसे अभी मैंने ये ऐसे चेन बनाई है, अगर ऐसे करके अगर छोटे वाले से अगर कोई बड़ा वाला जैसे बड़ा है, every natural number is whole number, तो हम उसको हमेशा ट्रू कहेंगे। Every natural number is whole number, every inti every whole number is integer and every natural number is integer. ये आपको पता होना चाहिए। अब I think आपको ये सब के बारे में बिल्कुल अच्छे से जानकारी हो गई है। 1.1 से पहले हम कुछ यूक्लिड की कुछ एल्गोरिदम और यूक्लिड डिवीजन लेमा पढ़ेंगे। अब डिवीजन लेमा क्या होता है? अगर हम ए को डिवाइड करेंगे बी से, तो what will be the procedure to divide. तो अगर हम ऐसे डिवाइड करेंगे तो बी को हम किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करेंगे, जो कि हो सकता है, इसको भी हम एक वेरिएबल का नाम दे देंगे जिसको हम दे देंगे क्यू। अब अगर बी ए को बी से डिवाइड करेंगे तो ऐसे बी को मल्टीप्लाई करेंगे क्यू से, जितना भी आपका यहाँ पे आएगा वो लिख देंगे, और जो नीचे आएगा जो बच गया है वो आ जाएगा रिमाइंडर, जिसको हम लिख देंगे आर। तो आपको पता लग गया बी है और ए है और क्यू है, आर है। अब ये सब है क्या? बी क्या है और ए क्या है और क्यू क्या है और आर क्या है। आर क्या है? रिमाइंडर। क्यू क्या है? क्वोशेंट। तो ए क्या होता है? ए होता है डिविडेंड एंड बी होता है डिवाइज़र। अब ये तो बिल्कुल कॉमन है, अगर आपको नहीं भी पता तो आप इनको याद कर सकते हैं। जिस जिसको डिवाइड करते हैं वो होता है डिविडेंड और जिससे डिवाइड करते हैं वो होता है डिवाइज़र। ये आपको पता होना चाहिए। और जो जो भी यहाँ पे आता है, जो इसको बोलते हैं क्वोशेंट, और जो भी रिमाइंडर बच जाता है उसको डिनोट करते हैं आर से, उसको रिमाइंडर बोलते हैं।
तो यहाँ पे ये रहा डिवीज़र, ये रहा डिविडेंट, ये रहा क्वोशेंट एंड ये रहा रिमाइंडर। अब कोई भी, अगर हम कोई भी डिवीजन करते हैं तो उसमें हमेशा एक, अ, ऐसे होता है कि अगर b को q से मल्टीप्लाई करें, इसको इससे मल्टीप्लाई करें और इसमें प्लस कर दें, प्लस आर, प्लस आर, तो what will be the answer? The answer will be A. For example मैं यहाँ पे एक डिवीजन ही करके दिखा देता हूँ। अगर हम करते हैं 8 को डिवाइड 3 से, तो 3 टू ज़ सिक्स एंड रिमाइंडर क्या बचा, 2। अब आपको इतना पता लग गया। अगर हम इसी को ऐसे करें, यहाँ पे b क्या है, यानी, अ, जो डिवाइज, डिवाइज़र क्या है 3 एंड डिविडेंड क्या है 8 एंड, अ, रिमाइंडर क्या है 2 एंड क्वोशेंट क्या है 2। तो यहाँ पे अगर हम 3 को मल्टीप्लाई करें 2 से, प्लस में कर दें 2, तो what will be the answer 8। 3 to two, uh, three to six, six plus two eight. तो ये आपका प्रूव हो गया। ये ऐसे करके b into Q plus R is equal to A, या फिर यूँ भी लिख सकते हैं A is equal to B Q plus R. बात तो सेम ही है ना, A is equal to B Q plus R, आपके बुक में ऐसे करके दे रखी है। अब ये होती है Euclid division lemma. Euclid division lemma कहती क्या है, अगर कोई भी दो इंटीजर होंगे ए एंड बी, कोई भी दो इंटीजर होंगे, मैं क्लियर कर देता हूँ, तो ये रब कर देता हूँ कि आपको अच्छे कोई कन्फ्यूजन ना रहे, बस इसको हम लिख के रखेंगे। अगर कोई भी दो इंटीजर होते हैं ए एंड बी, तो वहाँ पे ये तो एग्जिस्ट कर ही रहे हैं, वहाँ पे कुछ यूनिक इंटीजर होते हैं। यूनिट, यूनिक मतलब हम उनको चेंज नहीं कर सकते। Unique integer Q and R, Q and R, given integer A and B, there exist unique integer Q and R satisfying A is equal to B Q plus R. क्योंकि जब भी, क्योंकि हम जब भी कोई भी दो नंबर लेंगे ए एंड बी की जगह 2 3 लिया, तो क्यू एंड आर हमेशा एक दो नंबर यूनिक नंबर निकल के आएंगे जो कि इनको डिवाइड करने पे आएंगे। 2 3 1.5, न्यू इंटीजर, दो न्यू इंटीजर पता लगेंगे। इधर रिमाइंडर क्या बच जाएगा 0, इधर आ जाएगा 3, अ, two into one point five is equal to three and remainder हो गया 0। तो यहाँ पे ए इज इक्वल टू ये, सॉरी बी इज इक्वल टू ये, ए इज इक्वल टू ये, आर इज इक्वल टू ये and quotient is equal to Q is equal to 1.5।
तो जैसे कि हमने इस एग्जांपल से पता किया तो हमारे Q and R unique integers निकल गए। कोई भी दो इंटीजर लेंगे ए एंड बी, तो यूनिक इंटीजर दो निकलेंगे satisfying A is equal to B Q plus R, यानी वो इस स्टेटमेंट को सेटिस्फाई करेंगे। इसको हम कहते हैं यूक्लिड डिवीजन लेमा। मेरी राइटिंग अभी बोर्ड पे कुछ अच्छी नहीं है क्योंकि मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं है, वैसे भी ये मेरे चैनल की पहली वीडियो है, so please cooperate. Euclid division lemma, इसको कहते हैं हम Euclid division lemma. I don't think you have any problem in this. If you still have any doubt, you can, uh, comment down it below. I will try my best to answer all of your, your questions. Now we will move on. But हम अगर, uh, हम बात करते हैं what is Euclid division lemma and algorithm. अब ये डिफरेंट डिफरेंट क्यों पढ़ते हैं हम? एक तो होता है लेमा और एक होता है एल्गोरिदम। अभी लेमा तो आपने पढ़ा है, अब आपको इनके बीच में डिफरेंस बताऊंगा मैं, क्या है डिफरेंस इन दोनों के बीच में। तो लेमा और एल्गोरिदम के बीच में ये होता है कि एल्गोरिदम जो होती है, एल्गोरिदम अभी हम इसकी बात कर रहे हैं, एल्गोरिदम जो होती है वो एक सीरीज़ होती है, सीरीज़ जैसे हमने पता किया ना A is equal to B Q plus R, ऐसे ऐसे करके एक सीरीज़ होती है जिसमें वेल डिफाइंड स्टेप्स होते हैं जिसको हम यूज़ कर सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। यानी हम इसको A by B, A is equal to B Q plus R को कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आगे आगे 1.1 में हम देखेंगे कि uh, क्या कैसी कैसी प्रॉब्लम आती है। तो ये तो होता है एल्गोरिदम कि ये एक सीरीज़ ऑफ स्टेप्स होता है, वेल डिफाइंड स्टेप्स होता है। बट what is lemma? अब जो एल्गोरिदम होती है उसमें तो क्या करते हैं हम सीधा सोल्व करते हैं, कोई भी क्वेश्चन देते हैं उसको सोल्व करते हैं। But when we given a question of proving something, so we will use lemma. Lemma is a proven statement, यानी वो पहले साइन मैथमेटिशियंस द्वारा प्रूव कर दी जाती हैं और हम उनको यूज़ करते हैं हम अपने दिए गए क्वेश्चंस को प्रूव करने के लिए। तो ये यूज़ होती है प्रूविंग में और ये होता है सॉल्विंग। वेल डिफाइंड स्टेप्स होते हैं जो सॉल्विंग में मदद करते हैं। तो ये आपने पता कर लिया यूक्लिड डिवीजन लेमा और एल्गोरिदम में फ़र्क क्या होता है, और आपको और भी क्लियर हो जाएगा जब 1.1 करेंगे। एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है जो हमने एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो अपनी हमने डिस्कस नहीं किया अभी तक, जो कि है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक। अभी हमने ये डिस्कस नहीं किया है, तो अब हम इसके बारे में पढ़ेंगे what is fundamental theorem of arithmetic. अगर आप इसके कोई भी आप पेपर में सबसे ज़्यादा ये आता है what state whether state the fundamental theorem of arithmetic, what is fundamental theorem of arithmetic. तो ये अभी क्या है, अब मैं तो इस फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक में होता है every composite number, prime and composite number I think you have studied in sixth class. Prime number वो होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपनी टेबल में आते हैं table of itself and या फिर वो वन की टेबल में आते हैं। वन की टेबल में फॉर एग्जांपल इलेवन है, इलेवन सिर्फ अपनी टेबल में आता है और वन की टेबल में आता है, तो इनको तो हम कहते हैं प्राइम नंबर। और अब हम बात करेंगे कंपोजिट नंबर के बारे में। कंपोजिट नंबर, अब हमने जैसे रैशनल और इरेशनल के बारे में बात करी थी, जो नंबर रैशनल वो तो है ही रैशनल, और जो नहीं है, जो रैशनल नहीं है वो इरेशनल होंगे ही होंगे। तो ऐसे ही जो प्राइम नंबर नहीं है वो सारे कंपोजिट नंबर हैं। यानी वो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ वन की टेबल में आए और अपनी टेबल में आए, वो दूसरे नंबर्स की टेबल में भी आते हैं। फॉर एग्जांपल ट्वेल्व, ट्वेल्व किस किस की टेबल में आता है? वन की में भी आता है, टू की में भी आता है, थ्री के में भी आता है, फोर के में भी आता है और सिक्स के में भी आता है और ट्वेल्व के खुद की टेबल में भी आता है। तो ऐसे ऐसे करके जो सिर्फ अपनी टेबल और वन की टेबल में ना आए वो होते हैं कंपोजिट नंबर, और जो सिर्फ वन की टेबल में आए और खुद की टेबल में आए वो होते हैं प्राइम नंबर्स। तो प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर में I think you don't have any doubt. अब फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक में हमें यही चीज़ पढ़नी है कि what is the combination of between prime and composite number. तो एवरी कंपोजिट नंबर, जितने भी कंपोजिट नंबर है, every composite number, every composite number can be written in, can be written as product of, product of primes. अब यहाँ पे प्राइम्स क्या है? प्राइम नंबर को ही हम प्राइम बोल रहे हैं, primes. Every composite number can be written as the product of primes. यानी ये हम क्या कहना चाहते हैं, every composite number, for example twenty, twenty एक कंपोजिट नंबर है, ये आपको पता है। अब ये इसको प्रोडक्ट, प्राइम के प्रोडक्ट में कैसे लिखेंगे हम? तो ट्वेंटी को जैसे हम करते हैं ये two ten and then five two and two one, तो इसको हम प्राइम के प्राइम के प्रोडक्ट में ऐसे लिख सकते हैं two into two into five. तो ये सारे प्राइम नंबर हैं और ये है एक कंपोजिट नंबर। तो every composite number can be written in as the product of primes. तो ये हमने पता कर लिया। यहाँ पे हमने वैसे रिटर्न लिखा है, आप यहाँ पे एक्सप्रेस्ड भी लिख सकते हैं, कुछ uh, गलती नहीं होगी अगर आपने रिटर्न भी लिखा तो। तो यहाँ पे हम एक्सप्रेस लिख देते हैं, expressed as the product of primes. अब हम जैसे मैंने अभी ट्वेंटी का एग्जांपल लिया था, उसकी क्या करी थी, प्राइम फैक्टराइजेशन की थी। प्राइम फैक्टराइजेशन में यानी हम उन्हें प्राइम से डिवाइड करते हैं, प्राइम नंबर से प्राइम फैक्टराइजेशन में। तो उनकी जितने भी एवरी कंपोजिट नंबर जो एक्सप्रेस हम कर सकते हैं एवरी कंपोजिट नंबर को प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स में, और उनकी जो फैक्टराइजेशन होगी, जैसे मैंने अभी ट्वेंटी की करके देखी थी, उनकी जो फैक्टराइजेशन होगी वो यूनिक होगी। यानी हम ट्वेंटी को सिर्फ two into two into five के रूप में लिख सकते हैं, और इसमें कोई यू नहीं है अगर हम फाइव को पहले लिख सकें, लिख दें और टू को, यानी उनके ऐसे इधर उधर हो सकता है, पर तीन नंबर यही रहेंगे वो। यानी यूँ लिखेंगे हम इसमें every composite number can be written, can be expressed as a product of prime and this factorization is unique. तो जैसा कि मैंने अभी बताया ये फैक्टराइजेशन यूनिक है, यानी हम इसको चेंज नहीं कर सकता। वैसे आ, आ, इस पे जो भी इसका ऑर्डर है, ऑर्डर मानिए जैसे हम फाइव को पहले लिखते हैं या टू को पहले लिखते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस जो नंबर्स हैं वो यूनिक रहेंगे, तो यानी कि वो चेंज नहीं होंगे। And this factorization is unique apart from the order in which they occur. अब order in which they occur क्यों लिखा है, जैसे आ, मैं ट्वेंटी बार बार लिख रहा हूँ वैसे आपको आ, समझाने के लिए, जैसे हमने ट्वेंटी का किया था तो इसमें सबसे पहले हमने लिखा था टू, टेन आ गया था। अब हमने यहाँ पे फाइव लिखा था, वो मैंने जानबूझ के लिखा था आपको ये समझाने के लिए कि ऑर्डर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर हम यहाँ पे पहले टू लिखेंगे तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा, तो वही हो गया, टू टू फाइव हो गया, और पहले भी टू टू फाइव ही आया था। तो apart from the order in which they occur, यानी उनका ऑर्डर पहले टू आए फाइव आए, ऐसे इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो I think you understand the fundamental theorem of arithmetic. इसमें अब आपका कोई डाउट नहीं होना चाहिए I think. और फिर भी अगर आपका डाउट रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो गाइज़ इसी के साथ मैं अपनी ख़त्म करने जा रहा हूँ ये वीडियो, और और अगली वीडियो में हम करने वाले हैं exercise 1.1, 2, 3 and whole chapter covered in video exercises, और हम कुछ एग्जांपल्स भी डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। सो प्लीज़ इस सब के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है। मैंने काफ़ी मेहनत की है इस वीडियो पे क्योंकि ये मेरे फर्स्ट चैनल की फर्स्ट वीडियो है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में।